बच्चों, आप अपने आसपास, अपने घर परिवार, अपने मित्रों, रिश्तेदारों सभी को देखते होंगे कि वो अपनी आजीविका के लिए, आय के लिए कोई ना कोई कार्य करते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी आजीविका के लिए नौकरी करते हैं, वो नौकरी पेशा कहलाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो स्वयं का कोई रोजगार करते हैं। लेकिन कुल मिलाकर सभी का एक मुख्य उद्देश्य यही होता है कि वो कोई ना कोई आय प्राप्त कर सके और अपनी ज़रूरी आवश्यकताओं को, अपनी परिवार की आवश्यकताओं को पूरा कर सके। इन्हीं आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो भी कार्य किए जाते हैं, चाहे वो नौकरी पेशा से संबंधित हो, चाहे वो रोजगार से संबंधित हो, ये सभी चीज़ें जो होती है वो आय की अर्जन की जो कार्यक्रम, जो क्रियाएं होती हैं, वो सभी क्रियाएं रोजगार अर्जन के अंतर्गत आती हैं। आज हम देखेंगे रोजगार क्या है, आ, किस तरह से इसकी उत्पत्ति होती है, बेरोजगारी क्या है, क्या है इसकी समस्याएं और कैसे इसे दूर किया जा सकता है। आइए देखते हैं रोजगार समृद्धि के संबंध में। तो जैसे कि हमने रोजगार के बारे में जाना कि आय की प्राप्ति के लिए किसी न किसी कार्य को करते रहना, या तो एक निश्चित आय के लिए नौकरी करना या फिर रोजगार करने के लिए कोई ना कोई व्यवसाय करना। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो सभी व्यक्ति रोजगार अर्जन के लिए कुछ ना कुछ कार्य करते हैं, वे कार्यकर्ता कहलाते हैं, कार्य को करने वाले कहलाते हैं। इन कार्यकर्ताओं का अगर हम वर्गीकरण करें तो ये दो भागों में बढ़ जाते हैं। एक वो कार्यकर्ता जो नियमित वेतन भोगी हैं, यानी इनकी जो आय है वो निश्चित है, जो इन्हें मंथली, वीकली किसी भी फॉर्म में एक निश्चित आय के रूप में उनको मिलती है। दूसरे जो होते हैं वो होते हैं अनियमित या दैनिक वेतन भोगी, जिनकी आय किसी भी प्रकार से निश्चित नहीं होती। प्रत्येक माह उनको कितनी आय होगी ये निश्चित नहीं होता, या प्रतिदिन के आधार पर, उनके कार्य के घंटों के आधार पर या उनके द्वारा किए गए कार्य के आधार पर उनको आय प्राप्त होती है। तो ये तो थी बात इन सभी कार्यकर्ताओं के वर्गीकरण की। जब हम रोजगार समृद्धि के बारे में पढ़ेंगे, इन कार्य कार्यकर्ताओं की जो इनके कार्य हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, तो कुछ मूलभूत अवधारणाएं जो हमारे सामने निकल कर सामने आएंगी वो कुछ इस प्रकार होंगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि श्रमिक के बारे में हम जानेंगे। पहले भी हमने अर्थशास्त्र में देखा कि श्रमिक जो होता है वो व्यक्ति जो श्रम करता है, शारीरिक रूप से जो कार्य करता है और उत्पादन के कार्य में अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है, वो व्यक्ति जो होता है वो श्रमिक कहलाता है। और कुल मिलाकर कहा जाए तो देश के विकास में, सकल घरेलू उत्पादन जो होता है उसमें या आर्थिक क्रियाओं के संचालन में प्रत्यक्ष रूप से अपना योगदान देता है। दूसरी अवधारणा की हम बात करें तो वो है उत्पादन क्रिया। श्रमिक जो कार्य करता है वो सीधा का सीधा उत्पादन से संबंधित होता है। अब ये जो उत्पादन का कार्य है वो वस्तु और सेवाओं दोनों से संबंध हो सकता है। तीसरा यहाँ पर हम देखते हैं श्रमिक जनसंख्या अनुपात, यानी श्रमिकों की संख्या का देश की कुल जनसंख्या से क्या अनुपात है। अगर हम इसकी कैलकुलेशन करें तो यहाँ पर हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं श्रमिक जनसंख्या अनुपात बराबर श्रमिकों की संख्या बटे देश की कुल जनसंख्या गुणित 100। तीसरी अवधारणा के रूप में हम यहाँ पर देखेंगे श्रम की पूर्ति। मांग और पूर्ति का सीधा सीधा संबंध आपने देखा। श्रम की पूर्ति से यहाँ पर तात्पर्य होगा कि श्रम की जो मांग उत्पन्न होती है उसको हम किस हद तक कंप्लीट कर पाते हैं, उसकी हम पूर्ति कर पाते हैं। यानी किसी भी उत्पादन कार्य में श्रमिकों की जो आवश्यकताएं हैं वो किस सीमा तक पूरी की जा सकती है, ये दर्शाता है श्रम की पूर्ति को। वैसे ही एक अवधारणा यहाँ पर बनती है श्रम बल। श्रम बल यानी श्रमिकों की वो संख्या जो कार्य को कर रही है, किसी भी उत्पादन कार्य को कर रही है या फिर करना चाहती है, यानी कि करने की इच्छा रखती है। अगर हम श्रम बल की बात करें तो वास्तव में इसके अंतर्गत 15 वर्ष से कम आयु वर्ग के लोग और 60 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लोगों को शामिल नहीं किया जाएगा। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह आती है कि ऐसा एक वर्ग जो मानसिक रूप से जो विकलांग है जो लोग, उनको भी इस श्रम बल के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाएगा। वही हम यहाँ पर ये देखते हैं कि इसकी जो अगली अवधारणा है कार्यबल, वो किस तरह से श्रम बल से संबद्ध है। तो कार्यबल के बारे में हम यहाँ पे देखते हैं कि वास्तव में काम करने वाले व्यक्तियों की जो संख्या है वो कार्यबल है। जबकि श्रम बल के बारे में हमने देखा था कि जो काम कर रहे हैं वास्तव में या जो काम करना चाहते हैं, करने की इच्छा रखते हैं। लेकिन जब हम बात कार्यबल की करते हैं तो उसमें केवल उन्हीं व्यक्तियों को शामिल किया जाता है जो कि वास्तव में कार्य को कर रहे हैं। अब इस आधार पर अगर हमको श्रम बल और कार्यबल को कंपेयर करना है और उसके आधार पर कैलकुलेट करना है तो यहाँ पर हम फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं कार्यबल बराबर श्रम बल माइनस बेरोजगार व्यक्ति, यानी कि जिनकी काम करने की इच्छा है लेकिन उनको रोजगार नहीं मिल पा रहा है, उनकी संख्या को अगर हम श्रम बल से घटा दें तो शेष जो संख्या बचती है वो कार्यबल कहलाएगी।
ठीक इसी तरह एक अवधारणा है श्रम भागीदारी दर, यानी कि उत्पादन की क्रियाओं में श्रमिकों की जो भागीदारी है उसका प्रतिशत क्या है। जब हम बा, बात यहाँ पर प्रतिशत की करते हैं तो यहाँ पर हम फॉर्मूला लगा सकते हैं कुल श्रम बल बटे कुल जनसंख्या गुणित सौ, और इस आधार पर हम श्रम भागीदारी की दर कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कार्य भागीदारी दर। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कार्य भागीदारी दर। जब कार्य भागीदारी दर को हम कैलकुलेशन करते हैं, परसेंटेज जब हम इसका निकालते हैं तो यहाँ पर हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं कुल कार्यबल बटे कुल जनसंख्या गुणित सौ, क्योंकि ये जो कार्य बल है इसको हम टोटल कैलकुलेट करते हैं और इसमें केवल उन्हीं व्यक्तियों को शामिल करते हैं जो वास्तव में कार्य कर रहे हैं। तो वास्तव में जो लोग कार्य कर रहे हैं उनका जनसंख्या कुल जनसंख्या से कितना प्रतिशत है उनकी संख्या, इसको कैलकुलेट करते हैं। इसलिए हमको यहाँ पर गुणित सौ करके दर को कैलकुलेट करना होता है। इसी तरह हम देखते हैं कि भारत में अगर कार्यबल के आकार पर एक नज़र डाली जाए तो यहाँ पर हमको दिखाई देता है कि भारत में कार्यबल की जो कुल संख्या है वो है लगभग 45 करोड़। इसमें अगर स्त्री और पुरुष को अलग-अलग कर दिया जाए तो इसमें पैंसठ प्रतिशत जो हिस्सा है वो पुरुषों का है और बाकी जो 35 प्रतिशत हिस्सा है वो महिलाओं का है। अब अगर हम यहाँ बात करें कि महिलाओं की संख्या कम क्यों है, तो उसका भी एक महत्वपूर्ण कारण ये है कि महिलाओं की जो शिक्षा है उस पर बहुत विशेष ध्यान नहीं दिया जाता, यानी कि अशिक्षा का जो प्रतिशत है वो महिलाओं में ज़्यादा है। दूसरी बात ये भी है कि उनको घरेलू कार्य जो है उनके हिस्से में बहुत अधिक आता है, तो वो बाहर के कार्य जो धन अर्जन करने से संबंधित जो कार्य होते हैं उन पे उनके लिए उनके पास समय नहीं होता है। साथ में महिलाओं का काम पर जाना, बहुत से परिवार ऐसे हैं जो आज भी इसी अवधारणा को लेकर चलते हैं कि शायद महिलाओं का काम पर जाना सही नहीं है। तो ऐसे बहुत सी अवधारणाएं हैं, ऐसे बहुत से कारण हैं जिनके कारण ये जो प्रतिशत है कार्यबल का, इसमें महिलाओं की जो संख्या है वो कम है। इसी तरह एक चीज़ यहाँ पर ये भी देखने को आती है कि कार्यबल का लगभग 75 प्रतिशत जो हिस्सा है वो ग्रामीण क्षेत्रों में पाया जाता है। अब क्योंकि हमने पहले भी देखा कि ग्रामीण क्षेत्रों का जो आजीविका का जो मुख्य साधन है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए वो है कृषि करना या कृषि से संबद्ध अन्य कार्य जिसे हम प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत रखते हैं, पशुपालन या खनन या कृषि से संबंधित जो भी कार्य होते हैं, तो इनका जो हिस्सा है कार्यबल में वो पचहत्तर प्रतिशत से अधिक है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ग्रामीण जनसंख्या जो है वो कार्यबल का अधिक प्रतिशत वो कवर करती है।
साथ ही साथ यहाँ एक बात ये भी देखने के लिए आती है कि भारत में जब सहभागिता दर की हम बात करते हैं तो ये भारत की जो सहभागिता दर है वो कुल जनसंख्या और कार्यबल के अनुपात के रूप में हम उसको कैलकुलेट कर पाते हैं। और यहाँ पे हमारे देश में अगर हम सहभागिता दर की सिर्फ बात करें तो बहुत ऊंची सहभागिता दर है ऐसा नहीं कहा जा सकता। वास्तव में जो विकासशील देश होते हैं या हम कह सकते हैं कि जो अर्धविकसित देश होते हैं उनमें जो सहभागिता दर होती है वो कम होती है। इसके बहुत से कारण होते हैं जिसके बारे में आगे हम जानेंगे। और फिलहाल ये जान लेना ज़रूरी है कि यहाँ पर जो उत्पादन की क्रिया है उसमें बहुत अधिक लोग नहीं लगे हुए हैं और जैसे कि हमने पहले देखा कि शहरी क्षेत्र की अपेक्षा ग्रामीण क्षेत्र का कार्यबल अधिक है, तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि सहभागिता की दर की अगर हम कैलकुलेशन करें तो उसमें वृद्धि होती नज़र नहीं आती है। दूसरी एक बात यहाँ ये भी देखने को मिलती है कि शहरी क्षेत्र की महिलाओं और ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को अगर हम कार्यबल के रूप में कंपेयर करें तो ग्रामीण क्षेत्र की जो महिलाएं हैं वो कार्यबल के रूप में उनका जो प्रतिशत है वो ज़्यादा आता है, लेकिन फिर भी उनके आय की अगर हम बात करें तो आय का जो प्रतिशत होता है वो कम होता है। इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि अशिक्षा है, अज्ञानता है और इस तरह से उनसे कार्य लिया जाता है जिनमें बहुत अधिक मजदूरी उनको प्रदान नहीं की जा सकती है। तो ऐसे बहुत से कारण हैं जिसके कारण हालांकि महिलाओं का जो कार्यबल है वो ग्रामीण महिलाओं का जो कार्यबल है वो शहर की अपेक्षा अधिक है, लेकिन फिर भी उनकी आय का जो स्तर है वो कम। इसी तरह एक चीज़ हम ये भी देखते हैं कि जब हम बात करते हैं स्वनियोजित और भाड़े के मजदूर की, क्योंकि हमने देखा कि कुछ लोग जो होते हैं वो मजदूरी में लगे हुए हैं और कुछ लोग जो होते हैं वो स्वयं का रोजगार करते हैं, तो इनके आंकड़ों पर अगर हम एक नज़र डालें तो ये जो स्वनियोजित या भाड़े के काम पर यानी मजदूरी का जो काम कर रहे हैं ये वास्तव में कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि आजीविका के लिए वो अपना कार्य कर रहे हैं। और इसको जब हम दो भागों में बांटते हैं तो हम देखते हैं कि ये एक तो स्वरोजगार और दूसरा भाड़े की मजदूरी हो जाती है। आंकड़ों के संबंध में अगर हम बात करें स्वरोजगार की तो स्वरोजगार में हम देखते हैं कि यहाँ पर कार्यबल का लगभग 53 परसेंट तिरपन प्रतिशत हिस्सा स्वरोजगार से आता है। और दूसरा यहाँ पर हम नज़र डालें कि अनियमित और नियमित मजदूरी की, तो अनियमित और अनियमित कार्यबल पर अगर हम एक नज़र डालें तो वो है लगभग 32 परसेंट। ये जो वास्तव में कार्यबल को हम ग्रामीण शहरी क्षेत्रों के आधार पर बांट के देखते हैं, वैसा ही एक वर्गीकरण इसमें लिंग के आधार पर भी हो सकता है, जिसमें हम लिंग के आधार पर महिला श्रमिक और पुरुष श्रमिक दोनों को अलग-अलग बांट कर कर सकते हैं।
तो आइए लिंग के आधार पर किस तरह से इस कार्यबल को विभाजित किया जा सकता है, उसे एक ग्राफ की सहायता से और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
लिंग के आधार पर कार्यकर्ताओं का जब हम वर्गीकरण करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर पुरुष और महिलाओं को अलग-अलग भागों में बांटा गया है। पुरुषों के बारे में अगर हम देखें तो लगभग 50% पुरुष जो है वो भाड़े के मजदूर में कार्य के रूप में कार्य करते हैं और शेष जो 50% है वो स्वरोजगार के रूप में कार्य करते हैं। और दूसरा, महिलाओं के बारे में अगर हम देखें तो लगभग 47% जो महिलाएं हैं वो भाड़े के मजदूर के रूप में कार्य करती हैं और 53% जो महिलाएं हैं वो स्वरोजगार के रूप में कार्य करती हैं। तो कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि ये जो ग्राफ है ये स्पष्ट करता है कि पुरुष के विषय में भाड़े के मजदूर का जो आजीविका का स्रोत है उतना ही है जितना कि स्वरोजगार का है, यानी 50-50 हमने देखा। लेकिन महिलाओं के संबंध में थोड़ा सा परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसमें तिरपन प्रतिशत महिलाएं स्वरोजगार को और बाकी जो बचती हैं सैतालीस प्रतिशत महिलाएं भाड़े के मजदूर के रूप में कार्य करती हैं, यानी कि स्वरोजगार के प्रति महिलाओं का जो प्रतिशत है, उनका जो रुझान है वो अधिक है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार लिंग के आधार पर स्त्री और पुरुष के कार्यबल में जो स्वनियोजित है और अनियमित मजदूरों के जो आंकड़े उनको हम किस तरह से प्रदर्शित कर सकते हैं। ठीक इसी तरह का एक वर्गीकरण होता है क्षेत्र के आधार पर, यानी कि शहरी आधार पर और ग्रामीण आधार पर ये वर्गीकरण होता है। तो आइए इस क्षेत्र के आधार पर शहर और ग्रामीण के जो का जो अलग-अलग प्रतिशत है उसको एक ग्राफ की सहायता से अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
निवास के आधार पर कार्यकर्ताओं का वर्गीकरण इस ग्राफ के आधार से समझाया जा सकता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि रेखा ओ एक्स पर जो ग्राफ का निर्माण किया गया है उसमें दो प्रकार के निवास बताए गए हैं, एक शहरी कार्यकर्ताओं के लिए और दूसरा ग्रामीण कार्यकर्ताओं के लिए। यहाँ पर क्योंकि हमने देखा कि निवास के आधार पर जो शहरी कार्यकर्ता होते हैं उनमें लगभग उनसठ प्रतिशत भाग शहरी कार्यकर्ताओं का जो होता है वो भाड़े के मजदूर के रूप में कार्य करते हैं और लगभग इकतालीस प्रतिशत हिस्सा जो होता है वो स्वरोजगार को दर्शाता है। ठीक इसी तरह एक स्थिति जो ग्रामीण कार्यकर्ताओं के लिए बनती है उसमें छियालीस प्रतिशत जो लोग होते हैं वो भाड़े के मजदूर के रूप में कार्य करते हैं और शेष जो चौवन प्रतिशत लोग हैं वो स्वरोजगार को अपनाते हैं। यानी कि इस ग्राफ से एक बात ये स्पष्ट हो जाती है कि स्वनियोजित रोजगार की संख्या जो है वो ग्रामीण क्षेत्र की तुलना में शहरी क्षेत्रों से कम है और भाड़े के मजदूरों की जो संख्या है वो ग्रामीण क्षेत्र की तुलना में शहरी क्षेत्रों से अधिक है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग स्वनियोजित हैं कार्यकर्ता जो है उनकी अधिक संख्या का मुख्य कारण खेती करना हो सकता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार लिंग के आधार पर और क्षेत्र विभाजन के आधार पर हम इस कार्यबल का वर्गीकरण दर्शा सकते हैं। अब एक दूसरा आधार जिसे हम कह सकते हैं औद्योगिक क्षेत्रकों के आधार पर श्रम बल का विवरण। तो औद्योगिक क्षेत्रकों की अगर हम बात करते हैं तो वास्तव में ये एक व्यावसायिक संगठन को प्रदर्शित करता है, उसके बारे में बताता है। और यहाँ पर जो एक व्यावसायिक ढांचा है वो सामान्यतः हमने पहले भी देखा कि तीन वर्गों में हम उसको विभाजित करके उसका अध्ययन करते हैं, तीन क्षेत्रों में हम उसको विभाजित कर देते हैं। पहला होता है प्राथमिक क्षेत्र और फिर दूसरा द्वितीय क्षेत्र और तीसरा जो होता है तृतीय क्षेत्र के नाम से हम उसको जानते हैं। अगर हम बात करें प्राथमिक क्षेत्र की तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से व्यवसाय आते हैं, इस पे एक नजर डालें तो इसमें कृषि, वानिकी, खनन और मछली पालन, पहले भी हमने इसके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है, तो इससे संबंधित जो व्यवसाय है वो प्राथमिक क्षेत्र के व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। दूसरा हम देखें द्वितीय क्षेत्र के व्यवसाय के अंतर्गत कौन-कौन से आते हैं व्यवसाय, तो इसमें विनिर्माण संबंधी जो व्यवसाय हैं, निर्माण संबंधी जो व्यवसाय हैं और साथ में बिजली, गैस, जल आपूर्ति, इससे संबंधित जो व्यवसाय होते हैं वो सबके सब द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो तीसरा तृतीय क्षेत्र पर हम एक नज़र डालें तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि इसमें व्यापार, परिवहन, भंडारण, इससे संबंधित व्यवसाय आते हैं। तो ये तीनों क्षेत्र एक दूसरे से संबद्ध होते हैं। प्राथमिक क्षेत्र जो होता है वो वास्तव में कच्चे माल का उत्पादन करता है। द्वितीय क्षेत्र में जाकर वो उससे निर्मित कच्चे माल का रूप परिवर्तित करके उसको और अधिक उपयोगी बना के निर्माण का कार्य करता है। और तीसरा जो क्षेत्र आता है वास्तव में उसका कार्य ये जो निर्मित माल है उसको उपभोक्ताओं तक पहुंचाना होता है। तो कुल मिलाकर ये तीनों क्षेत्र एक दूसरे से संबद्ध है। अगर हम इनको विकास के दृष्टिकोण से देखें तो ये हम मान सकते हैं कि एक व्यवसायिक ढांचा विकसित हुआ है। ये तब माना जाएगा जब ये शिफ्ट होते रहे, यानी प्राथमिक क्षेत्र के जो व्यवसाय हैं उनमें कार्य करने वाले मजदूरों का जो प्रतिशत है वो द्वितीयक में जाए, बढ़े, और द्वितीय क्षेत्र से वो तृतीय क्षेत्र में फिर बढ़ता हुआ, बढ़ते हुए ग्राफ के आधार पर हमको नजर आए। तो कुल मिलाकर इन क्षेत्रों के आधार पर जब हम कार्यबल की तुलना करते हैं तो हमको ये देखने को मिलता है कि भारत में ये जो कार्यबल का प्रतिशत है वो प्राथमिक क्षेत्र में सबसे ज़्यादा है। कहने का मतलब ये है कि एक बहुत बड़ा वर्ग जो है जनसंख्या का वो प्राथमिक क्षेत्र में जो कार्य हो रहा है, जैसे कृषि, पशुपालन, खनन, इन सब कार्यों में लगा हुआ है। और एक बात हम ये भी यहाँ पर कह सकते हैं कि अगर आंकड़े अगर हम देखें तो यहाँ हम देखते हैं कि कार्यबल के जो आंकड़े हैं वो लगभग तिरपन प्रतिशत जो हिस्सा है वो प्राथमिक क्षेत्र में लगा हुआ है।
दूसरा हम द्वितीय क्षेत्र देखें तो लगभग 22 प्रतिशत जो हिस्सा है वो द्वितीय क्षेत्र में लगा है और तृतीय क्षेत्र को अगर हम देखें तो लगभग 25 प्रतिशत हिस्सा जो है वो तृतीय क्षेत्र में लगा हुआ है। अब अगर हम बात करें कि इस पूरे के पूरे व्यावसायिक संरचना में परिवर्तन किस प्रकार से आता है, भारत के परिप्रेक्ष्य में जब हम इसकी बात करते हैं तो समय के साथ साथ इसमें परिवर्तन की जो अपेक्षित दर है वो बहुत धीमी है। यानी कि अगर हम बात करें कि प्राथमिक क्षेत्र में जो है वो द्वितीयक में जाते हैं कि नहीं, द्वितीयक से तृतीयक में कितने लोग गए, तो ये जो दर है, जाने की जो संख्या है वो अपेक्षाकृत बहुत कम है, यानी जो एक्सपेक्ट हम कर रहे थे उससे बहुत कम है। दूसरी एक बात यहाँ ये देखने को मिलती है कि ये जो इसके आधार पे हम कह सकते हैं कि विकास की गति जो है वो धीमी है, क्योंकि पहले भी हमने जाना कि विकास के दृष्टिकोण से अगर हम देखते हैं तो ये जो दर है वो हमको बढ़ती हुई अवस्था में प्राप्त होनी चाहिए, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि विकास की दर धीमी है। ज़्यादातर हम ये देखते हैं कि अर्ध विकसित या विकासशील जो देश है वहाँ पर ऐसी स्थितियाँ देखने को मिलती है कि प्राथमिक क्षेत्र में जो लोग नियोजित हैं उनकी संख्या, उनका जो प्रतिशत है वो ज़्यादा है। आंकड़ों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि भारत में 1950-51 और 2013-14 के बीच जो प्राथमिक क्षेत्र के संबंध में जो सर्वे किए गए उनमें लगभग बहत्तर दशमलव सात प्रतिशत जो लोग थे वो नियोजित थे और तेरह चौदह की अगर हम बात करें तो छियालीस दशमलव नौ प्रतिशत ये जो दर है वो घटकर हो गया था। आ, साथ ही साथ प्राथमिक क्षेत्र में अगर अधिक कार्यबल लगा है तो वो विकसित नहीं कहलाता है। हालांकि ये जो दर है वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन की तुलना में तेरह चौदह में घटकर कम हुआ, लेकिन फिर भी ये माना जा सकता है कि अपेक्षित जो दर थी प्राथमिक क्षेत्र से द्वितीय क्षेत्र में जाने की वो प्राप्त नहीं की जा सकी थी। साथ ही हम देखते हैं कि अगर हम नौकरी रहित समृद्धि की बात करें, हालांकि वृद्धि तो हुई है लेकिन नौकरी रहित समृद्धि की अगर बात करते हैं तो इसके अंतर्गत वो सभी दशाएं आती हैं जिसमें उद्योग धंधों का विकास या औद्योगिक संरचनाओं का तो काफ़ी विकास हुआ, लेकिन नौकरी का प्रतिशत अगर देखा जाए, लोगों को रोजगार प्राप्त होने का जो प्रतिशत देखा जाए वो अभी भी कम है या एक्सपेक्टेड जो था, जो अपेक्षित था वो नहीं है। इसका एक महत्वपूर्ण कारण हो सकता है कि लोग जो है वो या तो अशिक्षित है या उनमें कार्यकुशलता नहीं है, या फिर हम कह सकते हैं कि जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। इतनी जनसंख्या है कि लोगों को औद्योगिक उद्योग धंधे तो हैं, उद्योगों की स्थापना भी की जा सकती है, लेकिन जितना होना चाहिए उतना नहीं हो पाता है। अब अगर हम बात करें कार्यबल के अनियमितीकरण या दूसरा एक जो है अनौपचारिकरण की, तो अनियमितीकरण के अंतर्गत हम एक ऐसी स्थिति को देखते हैं जो एक निश्चित समय में कार्यबल जो भी पूरे कार्य में लगा हुआ है उसमें अनियमित जो श्रमिक हैं उनके प्रतिशत के बढ़ने की प्रवृत्ति पाई जाती है और समय के साथ साथ ये जो प्रतिशत है ये बढ़ा भी है, बढ़ भी रहा है। आंकड़ों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि जहां सन उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में ये तेईस प्रतिशत था, वो सन उन्नीस सौ निन्यानवे और 2000 में बढ़कर लगभग 33 प्रतिशत हो गया और इसी वृद्धि के साथ साथ सन 2009-10 में ये बढ़कर लगभग उनचालीस दशमलव तीन प्रतिशत हो गया। दूसरी अगर हम बात करें अनौपचारिकरण की, तो यहाँ पर जबकि हमने देखा कि जो रोजगार है उसको हमने दो भागों में बांटा हुआ है, एक तो संगठित क्षेत्र के रोजगार जो है वो, और दूसरा जो भाग आता है वो असंगठित क्षेत्र के रोजगार के अंतर्गत आता है। तो जब हम बात करते हैं संगठित क्षेत्र के रोजगार की, तो इसके अंतर्गत वो सभी आ, सरकारी विभाग या सार्वजनिक उपक्रम या निजी उपक्रम सभी के सभी सम्मिलित होते हैं, जिनमें जो कार्यबल है या जिनमें जो कर्मचारी है, श्रमिक है, वो उनकी संख्या जो है वो 10 या उससे अधिक है। तो ये जो संगठित क्षेत्र होते हैं ये औपचारिक क्षेत्र कहलाते हैं। और दूसरा अनौपचारिक की अगर हम बात करें तो ये असंगठित क्षेत्रों को प्रदर्शित करता है। इसमें वे सभी सार्वजनिक उपक्रम और निजी उपक्रम, सार्वजनिक जो संगठन है, वो सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं, जिनमें जो संख्या है कार्य करने वाले श्रमिकों की वो 10 से कम है। तो यहाँ पर अगर हम औपचारिक और अनौपचारिकरण में अंतर की बात करें तो आइए इनके अंतर पर हम एक नज़र डालें।
औपचारिक श्रमिक व अनौपचारिक श्रमिक में अंतर। पहला, औपचारिक श्रमिक अर्थव्यवस्था के संगठित क्षेत्र में कार्य करते हैं, जबकि अनौपचारिक श्रमिक असंगठित क्षेत्र में कार्य करते हैं। दूसरा, औपचारिक श्रमिक सामाजिक सुरक्षा के लाभों जैसे भविष्य निधि, उपदान, पेंशन के अधिकारी होते हैं, जबकि अनौपचारिक श्रमिक इनमें से कोई लाभ प्राप्त नहीं करते। तीसरा, औपचारिक श्रमिक श्रम संघ बना सकते हैं, जबकि अनौपचारिक श्रमिक श्रम संघ नहीं बना सकते। चौथा, बाजार की अनिश्चितताओं के बदले विभिन्न कानून औपचारिक श्रमिकों को सुरक्षा प्रदान करते हैं, जबकि अनौपचारिक श्रमिकों को कोई भी श्रम कानून सुरक्षा प्रदान नहीं करता।
तो आपने देखा कि किस प्रकार अनौपचारिकरण और औपचारिकरण एक दूसरे से भिन्न है। अब हम देखें कि भारत में जो बेरोजगारी है उसकी क्या स्थिति है। तो बात अगर हम करें केवल बेरोजगारी की, तो हम सीधे-सीधे शब्दों में कह सकते हैं कि जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग ऐसा है।
जो शिक्षित है, जो सक्षम है, जो कार्य करने के योग्य है, क्षमता भी है उसके अंदर, इच्छा भी है उसके अंदर, लेकिन फिर भी उसके पास कोई भी कार्य करने को नहीं है, आजीविका का कोई भी साधन नहीं है, कहीं से भी वो आय अर्जित नहीं कर पा रहा है। ये पूरा का पूरा जो वर्ग है वो बेरोजगार वर्ग, बेरोजगारी के अंतर्गत आता है। भारत में अगर हम इसके प्रकार पर एक नज़र डालें, बेरोजगारी का प्रकार क्या है, तो सबसे पहला प्रकार देखने को मिलता है संरचनात्मक बेरोजगारी। पूंजी के अभाव में या साधनों के अभाव में जब बेरोजगारी का जन्म होता है तो वो संरचनात्मक बेरोजगारी कहलाती है। ज़्यादातर देखा जाता है कि जो देश अर्ध विकसित हैं, विकसित नहीं हैं, जो विकासशील हैं, यानी बहुत धीरे धीरे वो विकास कर रहे हैं, वहाँ पर पूंजी का अभाव रहता है, उन साधनों का अभाव रहता है जिसके द्वारा उद्योग धंधे स्थापित किए जा सके और लोगों को रोजगार दिए जा सके। अब ये जो स्थिति है अभाव की, चाहे वो पूंजी का हो या साधनों का, एक ऐसी स्थिति को जन्म देती है जो एक संरचना के कारण लोगों को रोजगार नहीं दे पाते, क्योंकि वो ऐसे एक संरचना का निर्माण नहीं कर पाते जिससे वो अपने देश के लोगों को रोजगार दे सके। तो यहाँ पर संरचनात्मक बेरोजगारी का जन्म होता है। दूसरा यहाँ पर प्रकार हम देखते हैं अदृश्य बेरोजगारी। अदृश्य बेरोजगारी दिखाई नहीं देती, लगता है कि उनके पास रोजगार है, लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है। कई बार क्या होता है कि कुछ जो कार्य होते हैं उनमें आवश्यकता से अधिक लोग नियोजित कर दिए जाते हैं, उनका जो आय है, उनकी जो आय है वो न के बराबर या बहुत कम होती है। एक नज़र अगर हम डालें देश के का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो कृषि पर निर्भर है। ग्रामीण क्षेत्र का जो आय का मुख्य स्रोत है वो कृषि का है। तो कई बार हम देखते हैं कि एक ही परिवार में बहुत अधिक सदस्य हैं, आठ या दस सदस्य हैं, लेकिन उनके जो कृषि का जो क्षेत्रफल है, कृषि भूमि जो है उनके पास वो बहुत थोड़ी सी है। तो देखने से तो लगता है कि उनके पास आय के स्रोत हैं, रोजगार के स्रोत है, वो कृषि कार्य में लगे हुए हैं, लेकिन सभी लोगों को अगर हम विभाजित करके आय का विभाजन अगर हम करें उस परिवार के सभी सदस्यों की, तो ऐसा लगता है कि कार्य जितना है उस कृषि में उससे कहीं ज़्यादा लोग उस परिवार के हैं। तो यहाँ पर देखने को मिलता है कि अनुपातिक रूप से बहुत सारे सदस्य ऐसे हैं उस परिवार के जिनके पास आय का कोई साधन नहीं है। तो इस तरह की जो छिपी हुई बेरोजगारी होती है उसे अदृश्य बेरोजगारी का नाम दिया गया। तीसरी एक स्थिति होती है मौसमी बेरोजगारी।
कृषि क्षेत्र में भी हम देखते हैं कि कृषि का जो कार्य होता है वो वर्ष भर नहीं होता है। एक अनुमान के आधार पर लगभग सात से आठ माह ही ऐसे होते हैं जो समय-समय पर कृषि की बुआई, कटाई इस तरह के कार्य किए जाते हैं। उसमें वो जो कृषक वर्ग जो होता है, कृषक परिवार जो होता है वो संलग्न होता है, लेकिन बाकी के जो चार से पाँच माह बच जाते हैं उस महीनों में उनके पास कोई भी कार्य करने को नहीं रहता है। तो मौसम के आधार पर फिर वो बेरोजगार हो जाते हैं। तो ये जो बेरोजगारी है मौसमी बेरोजगारी के अंतर्गत आती है। ठीक इसी तरह हम देखते हैं अल्प बेरोजगारी। सामान्य रूप से हम कह सकते हैं कि योग्यता या क्षमता के अनुसार कई बार लोगों को कार्य नहीं मिल पाता है और जिस व्यक्ति की क्षमता है कि वो आठ से दस घंटे कार्य कर सकता है और वो पार्ट टाइम कार्य करता है, उसको उसके हिसाब से कार्य नहीं मिल पाता है, दो या तीन घंटा वो कार्य करता है, लेकिन उसकी शारीरिक क्षमता थी या मानसिक क्षमता के आधार पर हम देखते हैं कि एक इंजीनियरिंग किया हुआ जो व्यक्ति है वो उस अपनी योग्यता के अनुसार कार्य को हासिल नहीं कर पाता है। तो ये जो दशाएं हैं ये निर्मित होती हैं, ऐसी बेरोजगारी को दर्शाती हैं जिन्हें हम अल्प बेरोजगारी के अंतर्गत रखते हैं। साथ ही खुली बेरोजगारी भी देखने को मिलती है। सामान्यतः हम जिस बेरोजगारी को अपने आसपास देखते हैं, यानी कि शिक्षित है व्यक्ति, क्षमतावान है लेकिन कार्य नहीं है, तो ये सारे जो है बेरोजगारी होती है वो खुली बेरोजगारी के अंतर्गत आती है। इसी तरह हम देखते हैं तकनीकी बेरोजगारी। हम, हमने पिछले अध्यायों में भी देखा, हम लगातार प्रयासरत रहते हैं कि हम अपने उद्योगों में अच्छे टेक्निक्स का प्रयोग करें, अच्छे तकनीकों का, अच्छे उपकरणों का प्रयोग करें, लेकिन ये हमारे लिए लाभप्रद तो है लेकिन कहीं ना कहीं ये हानिकारक भी है। बहुत पहले हमने ये देखा कि पहले जो टाइपिंग का कार्य होता था वो टंकण यंत्र यानी टाइपिंग मशीन के द्वारा होता था, लेकिन जब टेक्नोलॉजी डेवलप हुई, तकनीकों का विकास हुआ और कंप्यूटर का आविष्कार हुआ, कंप्यूटर जब ऑफिसों में आया तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने कंप्यूटर का ज्ञान प्राप्त नहीं किया हुआ था या वो अपने आप को कंप्यूटर फ्रेंडली नहीं बना पाए और एक ऐसी स्थिति निर्मित हुई कि बहुत से लोगों की नौकरी चली गई। तो तकनीकी विकास हालांकि ज़रूरी है, लेकिन एक ऐसी परिस्थिति को भी जन्म देता है जो लोगों में बेरोजगारी फैला देती है। अगला एक प्रकार यहाँ देखने को मिलता है ऐच्छिक बेरोजगारी। कई बार ये देखा जाता है कि लोगों को उनकी जो योग्यता है, उस, उनकी जो क्षमता है उसके अनुरूप कार्य नहीं मिल पाता या जो कार्य उनको मिलता है उसमें जो आय होती है वो बहुत कम होती है, तो रोजगार होने के बावजूद, मिलने के बावजूद भी वो उतनी कम मजदूरी पे कार्य नहीं करना चाहते हैं, उनकी इच्छा नहीं होती उस कार्य को करने की। तो ये जो बेरोजगारी का प्रकार है ये ऐच्छिक बेरोजगारी के अंतर्गत आता है।
साथ में यहाँ पे हम देखते हैं कि चक्रीय बेरोजगारी भी हमको यहाँ पे दिखाई देती है। कई बार मंदी के काल में ऐस, ये स्थिति निर्मित हो जाती है कि प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो गया है, लेकिन मार्केट में उसके जो उत्पाद है उसकी डिमांड ना के बराबर है या घटती जा रही है, कम होती जा रही है। अब ये एक ऐसी स्थिति होती है जब उत्पादक जो होता है वो मजदूरों की छटनी करने लगता है, क्योंकि उसको अब उत्पादन बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा उत्पादन की ज़रूरत नहीं है, तो उन्होंने जो अपने कार्यों में श्रमिकों को नियोजित करके रखा है उनको वो बेवजह मजदूरी नहीं देना चाहता और मजदूरों की छटनी करने लगता है। तो ये एक ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है जब बेरोजगारी का जन्म होता है। साथ में एक प्रकार हम देखते हैं शिक्षित बेरोजगारी। ये जो प्रतिशत है शहरी क्षेत्र का के रोजगार बेरोजगारी के अंतर्गत हम इसको शामिल करते हैं। बहुत भयावह स्थिति इसकी है, आगे भी देखने को मिल रही है, मिलती रहेगी शायद, क्योंकि शिक्षित लोग, हर कोई शिक्षा के प्रति जागरूक है, लेकिन जितना उसके अंदर नॉलेज है, जितना वो शिक्षित है, उतना उस हिसाब से उसको रोजगार नहीं मिल पाता, इसलिए रोजगार होते हुए भी वो उस कार्य को करना नहीं चाहता है। तो यहाँ से शिक्षित बेरोजगारी का जन्म होता है। इसके अपने आप में कई कारण भी होते हैं जिसके बारे में हम आगे जानेंगे। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं संघर्षात्मक बेरोजगारी, यानी संघर्ष होता है उस बेरोजगारी में मार्केट में जो श्रम की मांग है वो बहुत कम हो जाती है, क्योंकि उत्पादन कार्य जो है वो घटने लगता है तो श्रमिकों की मांग जो होती है वो कम हो जाती है, और ऐसे कंडीशन में अपने आप को श्रम का जो क्षेत्र है वहाँ पर बनाए रखने में श्रमिकों को काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है। तो जो इस संघर्ष में सफल होते हैं उनके पास रोजगार बना रह जाता है, और जो नहीं होते हैं वो बेरोजगार हो जाते हैं। तो ये एक ऐसी दशा है जब संघर्षात्मक बेरोजगारी का जन्म होता है। तो यहाँ हमने देखा कि बेरोजगारी के कौन-कौन से प्रकार हैं। अब अगर हम बात करें कि भारत में बेरोजगारी की जो समस्या है उसका स्वरूप क्या है, भारत के परिप्रेक्ष्य में जब हम बात करते हैं तो बेरोजगारी की इस समस्या को हम दो अलग-अलग भागों में बांटकर देखते हैं। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि क्षेत्र को हम अलग करते हैं क्योंकि दोनों की स्थिति परिस्थिति अलग-अलग होती है। तो ये दो क्षेत्र जो होते हैं यहाँ हम ग्रामीण और शहरी दो भागों में बांटकर हम इसका अध्ययन करते हैं। तो बात करें अगर हम ग्रामीण बेरोजगारी की, तो हमने पहले भी देखा कि भारत जो है वो गांव का देश है। लगभग 75% से अधिक की जो आबादी है वो गांव में रहती है, और गांव के जो लोग हैं वो अधिकतम उनका जो कार्य, मुख्य जो कार्य होता है वो कृषि करना होता है। और यह हमने पहले भी देखा कि जो प्राथमिक क्षेत्र के जो कार्य होते हैं जैसे कृषि करना, पशुपालन, मछली पालन, खनन, इस तरह के कार्यों में वो संलग्न रहते हैं।
तो इनके आधार पर अगर हम ग्रामीण बेरोजगारी की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो पाई जाने वाली बेरोजगारी है वो किस तरह की होती है, आइए इस पर एक नज़र डालें। सबसे पहला हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो बेरोजगारी होती है ग्रामीण क्षेत्र की, वो एक तो अदृश्य बेरोजगारी होती है। जैसे कि हमने पहले भी देखा, हमको लगता है कि इस परिवार के पास कृषि के लिए भूमि है, पर्याप्त साधन है, यानी ये बेरोजगार नहीं है, लेकिन उनके परिवार के लोगों की संख्या अधिक होती है और ज़मीन जो होती है, कृषि भूमि जो होती है वो बहुत कम होती है। तो प्रत्येक के हिस्से में आय का जो एक निश्चित भाग है जो होना चाहिए उसको अपनी आजीविका को चलाने के लिए, वो नहीं जा पाता है। कुल मिलाकर देखने से तो लगता है कि उनके पास रोजगार है, लेकिन वास्तविक स्थिति ये होती है कि उनमें से कुछ सदस्य बेरोजगार रह जाते हैं। तो यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों में अदृश्य बेरोजगारी का जन्म होता है। दूसरा इसके अंतर्गत हम देखते हैं मौसमी बेरोजगारी। हमने बेरोजगारी के काफ़ी बहुत सारे प्रकार पढ़े, इसमें से हम ग्रामीण बेरोजगारी को अलग कर दें तो एक दूसरा बिंदु आता है मौसमी बेरोजगारी। मौसम के आधार पर, जैसे कि हमने पहले भी देखा कि सात आठ माह अगर एक आकलन किया जाए तो सात से आठ माह ही कृषि का कार्य होता है, वर्ष भर नहीं हो पाता है। तो बाकी जो समय बच जाता है वो मौसमी बेरोजगारी के अंतर्गत आ जाता है। आ, कुछ एक सर्वे भी जो किए गए हैं उस पर अगर हम एक नज़र डालें और देखें कि क्या स्थिति रही है मौसमी बेरोजगारी की ग्रामीण क्षेत्रों के अंतर्गत, तो यहाँ हम देखते हैं कि कृषि आयोग के अनुसार जो चार से पाँच माह ये जो लोग होते हैं वो बेरोजगार रहते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे जो श्रमिक हैं उनको मात्र 218 दिन का रोजगार ही मिल पाता है, अगर हम बात करें यहाँ पर कृषि आयोग के सर्वे की। दूसरा जो एक सर्वे है वो है द्वितीय कृषि श्रमिक जांच। तो द्वितीय कृषि श्रमिक जांच के अनुसार ये पाया गया कि कृषि श्रमिक को मात्र 218 दिन यानी कि 7 से 8 माह का रोजगार ही मिल पाता है, बाकी समय वो बे, वो मौसमी बेरोजगारी उनके अंदर बनी रहती है। तीसरा एक सर्वे जो हम देखते हैं वो है ग्रामीण श्रमिक जांच समिति के अनुसार 1964-65 में ये जो सर्वे किया गया उसमें ये पाया गया कि लगभग पुरुषों को जो रोजगार प्राप्त होने के दिन है वो लगभग पूरे वर्ष में 240 दिन और महिलाओं के लिए लगभग एक सौ उनसठ दिन ही है, यानी कि बाकी जो समय बचे उन समय में वो बेरोजगार रहे। तो ये तो ग्रामीण बेरोजगारी के संबंध में हमने देखा। साथ में एक चीज़ हमने ये भी देखा कि ग्रामीण क्षेत्रों में ही आकस्मिक बेरोजगारी पाई जाती है।
प्राकृतिक आपदाएँ समय के अनुसार कई बार बहुत ज़्यादा बाढ़ आ जाने से, सूखा पड़ जाने से, ओले गिर जाने से बहुत सारे ऐसी समस्याएँ श्रमिकों के सामने उत्पन्न हो जाती हैं कि चाहते हुए भी वो कृषि से संबंधित कोई कार्य नहीं कर पाते हैं। तो इस समय आकस्मिक बेरोजगारी का जन्म होता है। तो ये तो रही ग्रामीण क्षेत्रों की बात। अगर हम शहरी क्षेत्रों की बेरोजगारी पर नज़र डालें तो जैसे कि हमने पहले भी देखा, एक तो होती है शिक्षित बेरोजगारी, यानी कि शिक्षित हैं लेकिन उनको ऐसे लगता है कि उनके अंदर जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग उनको काम नहीं मिल पा रहा है, तो रोजगार होते हुए भी वो उस कार्य को करना नहीं चाहते हैं। दूसरा हम देखते हैं कि औद्योगिक बेरोजगारी, यानी उद्योग धंधे स्थापित तो हो रहे हैं लेकिन फिर भी शायद उनका आकार, उनकी संख्या इतनी नहीं है जितनी कि जनसंख्या है। पूरी की पूरी जनसंख्या को वो रोजगार नहीं दे पाते। दूसरा एक महत्वपूर्ण कारण ये भी है कि ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि के अलावा अन्य किसी प्रकार के रोजगार के अवसर नहीं होते। लोग गांव से शहर की ओर पलायन करते हैं। अब पहले से गांव में जनसंख्या का जो दबाव है वो काफ़ी रहता है। ग्रामीण क्षेत्र के लोग भी अगर पलायन करके शहर की ओर आते हैं तो ये जो दबाव है बहुत अधिक बढ़ जाता है। जिस अनुपात में जनसंख्या में वृद्धि होती है उस अनुपात में औद्योगिक क्षेत्र में उद्योग धंधों का विकास नहीं हो पाता है। अब ये एक ऐसी स्थिति बनती है जब औद्योगिक बेरोजगारी जन्म लेती है।